आगों पर लगे हैं कीडे और देखे और रेंगने वाले कीडे एक ही बार में कट के निकल चुके हैं पूरी तरह और यह चोटे-चोटे मैंगोर्स वाले कीडे थे जो कि यह भी रिमू हुए और यह ब्लैक वाले कीडे भी सेफ तरीके से रिमू हो चुके हैं और देखे हमारे रिती लवल अच्छा को ब्लैक वाले ट्राइफ ओफ ओविया को निकाला और यह होल वाले मैंगोर्स वाले कीडे हैं जो कि यह भी रिमू हो चुके हैं पूरी तरह और यह ट्राइफ ओफ ओविया वाले कीडे भी सेफ तरीके से रिमू हो चुके हैं यह मू वाले कीडे थे यह भी रिमू हुए तो देखी हमारा हैंड वाले चाकू भी बहुत ही सेफ तरीके से निकाला कुछ कीडे को और यह फिंगर्स वाले कीडे भी सेफ तरीके से रिमू हुए और यह काफी खतननाक वाले कीडे थे जोगि हमारे सीलवर वाले चाकू ने काटा और यह प्लैक वाले कीडे पूरे की पूरे रिबू हो चुके हम लोग दवाब लगाएंगे तो दिखिए दवाई लग चुकी है और दूसरी जगे भी हम लोगों ने दवाब लगा दिया है अब इसको हम कॉटन बॉल्ट रुई से साफ करेंगे तो हमारा कॉटन बॉल्ट रुई आ गया हम लोग टाइमर चलाएंगे अब टाइमर चलाने के बाद देखते हैं आप बार लोड़ हमारा क्या निकलता है तो फारे टाइमर खतम हो चुका है और आप लोग देख सकते हो लड़की का पूरा आपका ट्रीट्मेंट एनिमेशन हो चुका है समयन के पूरे ही देखे टोन ग्यू पर लग गए हैं कीडे और इसके पूरे जीप पर का हम लोग कीडे को रिमूव करेंगे एक ही सिगेंड में तो ये ट्राइपोफोबिया वाले कीडे हैं जो यह भी शेप तरीके से कट की निकल चुके हैं अमारे चाकू आगया और देखिए फंगल वाले कीड़े को बहुत ही सेप और रोसब तरीके से निकाल चुका है आगे हमारा वैक्यूम और ये देखिए कीड़े को पकड़ा और रिमूव कर दिया है एक ही सिकेंड में और दूसरा वाला भी पकड़ा गया और ये वाला कीड़ा भी देखें सेब तरीके से निकल चुका है हमारा वैक्यूम का काम खतम आगे हमारा चाकू और ये गिनावने टाइप की कड़े को काटेगा और देखिए गिनाउने वाला टाइप का कीड़ा गिर चुका है कटके एक ही सिकेंड में और ये वाला भी देखिए सेफ तरीके से कटके निकल की गिर चुका है टेंजरस कीड़ा था और ये फेफिड़े वाला भी कीड़ा देखिए गिर चुका है हम लोग आज पूरे इसके जीप का ट्रेलिफन करेंगे और ये आँख वाले कीड़े भी देखिए निकल चुके गिर चुके हैं बहुती सेफ तरीके से आगे गोल्डेन वाला चाकु हमारा और देखिए गोल्डेन वाला चाकु बहुती सेफ तरीके से निकल चुका है एक ही सिकेंड में और ये मैंगोट्स के घवत थे जोकि ये भी सेफ तरीके से कटके निकले और ये मैंगोट्स वाले गिनोर टाइप की कीड़े थे जोके भी कटके निकले और इसके दूसरे साइड भी लग गये थे तो इसको भी हम लोग ने सेफ तरीके से कटके निकाला और ये सिंग वाला कीड़ा भी गिर चुका है सेब तरीके से और ये दूसरा वाला भी सिंग वाला कीड़ा ये भी गिर चुका है आसानी से और ये हमारा सिलवर वाला चाकू बहुती सेब तरीके से रिमो गिया कुछ कीड़े को और देखिए काटिदार वाली कीड़े भी इसके जीब से निकल चुके है अब हमारा दवा लग चुका है और दूसरी जगे भी हमारा दवाई लग चुका है अब हमारा आगे है कॉटन बोल टूई और हम लोग अब टाइमर चलाएंगे तो देखे हमारा टाइमर भी चल रहा है तो फाइनली आप लोग देख पर लगे हैं कीडे हमारा चाकू माउथ वाले कीडे को निकाल दिया है और यह आई वाले कीडे थे तो देखे हमारा चाकू बहुत ही ओसम तरीके से काटा कीड़े को और हैंड वाला चाकू बे देखिए आख़ वाले कीड़े को निकाला और ये वाला कीड़ा भी गिर के समापत हो चुका है पूरा का पूरा और ये ट्राइपोपोबिया वाले कीड़े थे जो कि ये भी सेप तरीके से रिमू हो चुके हैं और ये ब्लैक वाले खतरनाक कीड़े जो कि खिनोए टाइप के हैं इसको भी निकाला हम लोगों ने और ये ब्लैक ट्राइपोबिया वाले कीड़ा ये भी निकल चुका है आगे हमरे स्प्रे अब देखिए स्प्रे से हम लोग फंगल को हटाएं ये वाले फंगल भी गिर चुका है और दूसरा वाले देखिए फंगल बुरी तरह से गिर चुका है ओसम तरीके से हमारा चाकू ट्राइपोबिया वाले कीड़े को असानी से काटके रिमूव कर दिया है और कुछ ये भी ट्राइपोबिया वाले कीड़े थे चुकि ये भी सिर्फ तरीके से कटके रिमूव हो सके हैं तो हम लोग पूरे ही फेस का बहुत ही जवर्जास तरीके से ट्रीटमेंट करेंगे आज और देखिए ये रेड़ वाले घिनोरे टाइप की कीड़े थे जो कि ये भी सिर्फ तरीके से कटके रिमूव हो चुके हैं और ये कुछ ब्लैक वाले कीड़े थे जो कि ये भी सिर्फ तरीके से रिमूव हो चुके हैं और ये वाइट वाला कीड़ा था जो की बहुत ही बहुत ही खतरनाग था वो भी रिमू हुआ तो किछ केड़े और बचे हुए थे तो इसको भी हम लोगों ने रिमू किया आप इसके माउथ को हम लोग दवा लगाएंगे माउथ में तो देखिए दूसरे जगह भी दवाई लग चुकी है औसम तरीके से और आगे हमारा कॉटन बूल रोई और हम लोग टाइमर चलाएंगे अभी इसी वक्त तो देखिए हमारा टाइमर चल रहा है बहुत ही सेफ तरीके से पूरे ही फेस पे लग गए हैं कीड़े और देखिए हमारा चल को बहुत ही सेफ तरीके से कटा माउथ को और इसके आख वाले कीड़े को भी निकाला और ये दूसरा वाला आख वाला कीड़ा कटके रिमूव हो चुका है एक ही जटके में और इसके हेर पे भी लग गए थे कीड़े उसको भी देखिए हम लोग ने सेफ तरीके से रिमूव कर दिया है पूरा का पूरा और ये फंगल वाले कीड़े थे इसके फेस पे लगे वेट काफी तगड़े तगड़े के से वो भी गिर चुके है और ये ब्लैक वाले कीड़े वेदे के सेफ तरीके से कटके रिमूव हो चुके है एक ही जटके में और हमारा पतल वाला चागू बहुती ओसम तरीकी से काटके रिमूव गिया फिस वाले कीड़े को और हमारा हैंड वाला चागू भी देखी आदे वाले फिस वाले कीड़े को निकल दिया है और ये रिड़ा वाला कीड़ा बहुती चादा टेंजरस और खतानाक होता है इसको भी रिमूव करती है हम लोग ने और देखिए कुछ घिराड टाइप ही कीड़े थे जोकि ये भी सेब तरीकी से कटके रिमूव हो चुके हैं और कुछ ये ब्लैक टाइप की कीड़े थे ये भी कटके रिमूव हो सुके हैं और ये कुछ घिराड टाइप की कीड़े थे ये भी सेब तरीकी से कटके रिमूव हुए और देखिए हमारा पत्लोला चाकू मैंगोर्स वाले कीड़े को रिमूव कर चुका है पूरा का पूरा और देखिए हमारा कुरोमूवला चाकू भी आया ये भी सेब तरीके से ट्रेटमेंट किया और आके हमारा दवा तो देखिए दूसरे जग़े दवाई लग चुकी है इस भी माउथ में और ये हमारा माउथ का ट्रेटमेंट होगा आज पूरा का पूरा तो हम लोग टाइमर भी चला देते हैं तो टाइमर अभी चल रहा है टाइमर चलने के बाद देखते हैं तो पूरी ही फिस पे लगे हैं कीडे और देखी कुछ ये गिनवर टाइब की केड़े को हम लोग ने काटकर रिमूव कर दिया है एक ही चाकू से और ये आँखो वाले कीड़े भी निकल चुके हैं कटके एक ही बार में रिमूव हो चुके हैं और ये गिनवर टाइब कीड़ा आपी देखी ये सेप तरीके से कटके निकल चुका है और ये भी ट्राइबोफोबिया वाले कीड़े थे जो कि ये भी सेप तरीके से कटके निकल चुके हैं तो हम लोग पूर ट्रेटमेंड करेंगे आज इसके पूरे ही भेस का बहुत ही टीप क्लीन के साथ और ये हमरा क्रोम अलचा को फंगल वाले कीड़ी को रेमूबिया एक ही जटके में और देखिए गिनरेटाप के कीड़े थे जो कि ये भी सेप तरीके से रिमूब हो चुके हैं और सम तरीके से और ये ब्लैक वाले कीड़े थे जो कि बहुत ही जादर टेंजरस खतरनाक होते हैं रिमूब हुए और ये चटे चटे फंगल वाले कीड़े थे जो कि ये भी सेप तरीके से कटके रिमूब हो चुके हैं और ये हमारे घणासा वाला चाकुती की सेप तरीके से रिमूब की या फेस पे लगे हुए कीड़े को और ये खिनोने टाइब की कीड़े भी रिमूब हो चुके हैं और ये चीटी वाला भी खिनोने टाइब का था वो भी रिमूब हो चुका है तो देखिए पूरे के पूरे कीड़े को हम लोगोंने रिमूब कर दिया है अब हमारा दवा लग चुका है और दूसरी जगे भी दवाई लग चुकी है बहुत ही सेप और रोसम तरीके से आगे हमारा कॉटन बूल रूई और हम लोग चलाएंगे अब टाइमर अब टाइम पर चले के बाद देखते हैं फाइनल जाइस जैसा आप लोग देख सकते हो इस लड़की के पूरी ही फेस पे बहुत ही तगड़े वाले कीड़े लग चुके हैं तो देखिए हम चिम्टी के मात्यम से धीरे-धीरे रेड़ वाले कीड़े को रिमूब करेंगे बहुत ही करेंगे हम आज तो देखिए हमारा कीड़ा पकड़ा गया और देखिए बहुत ही सेफ तरीके से हम लोग ने चिम्टी प्राजम से फेक दिया वागे हमारे चाकू और देखिए होल वाले कीड़े को बहुत ही सेफ तरीके से काटा और ये दूसरा वाला भी होल वाला कीड़ कटके निकल चुका है बहुत यह उसम तरीके से आगे पतल ओला चापू और देखिए इसके माउथ को यह वाली कीड़े को निकाला आग वाला भी कीड़ा कटके निकल चुका है एक ही बार में आगे हमारा दूसर ओला चापू और यह ब्लैक वाले किड़े टाइप कीड़े को एक वार में काटके निकल के फेक दिया है फिस पर लगे हुए फंगल को भी काटके निकाले हम लोग रिमू कर दिये हैं पूरा का पूरा और यह हूल वाले कीड़े हैं जोकी यह भी निकल चुके हैं पौसम तरीके से और यह कुछ कीड़े टाइप की थे वह भी निकल चुके हैं और देखिए केचुवे वाले कीड़े भी निकल गए हैं एक ही बार में और यह कुछ कीड़े टाइप कीड़े थे जोकी यह भी सेब तरीके से निकल चुके हैं एक ही बार में और यह देखिए होल वाले कीड़े थे जोकी राउंड में थे वह भी निकल चुके हैं अब यह मार बेच्चा वाला चाकु जोकी गिर्णर टाइप की कीड़े को यह खिबार में काटकी निकल दिया है और यह सिंग वाला कीड़ा भी रिमूव हुआ और यह दूसरा वाला भी सिंग वाला कीड़ा रिमूव हो चुका है आगे हमारा पत्ल लो चाकू तो देखिए फुल फेस को हम लोगों ने बहुत इसे तरीके से ट्रिप्रेंट किया अब देखिए आगे हमारा दवाई इसके काटेदार वाले काटे पर लगेगा तो देखिए लग चुका है और यह हमारा दवाई चला भी गया आगे हमारा कॉटन बूल रोई तो हम लोग पर देख सकते हो इस लड़की के पूरे ही फेस पे देखिए भाई ज्याधा कीडे लग चुके हैं जो केम चिम्टी के मादिम से इसको रीमूव करेंगे और देखिए हमारे कीडे को सेप तरीकी से रीमूव किया हमारे चिम्टी ने और देखिए ये लास्ट वाले कीड Förग दाल दिया एक ही बार में काटके और यह ट्राइफ अपोबिया वाले कीड़ो को भी सिप तरीकिसे रिमू किया आगे हमारा हैंड वाला चाफू और यह ट्राइफ अपोबिया वाले कीड़े को इसको भी देखिए रिमू कर दिया है एक ही बार में आगया चाकू हमारा और यह बीदे के गिनाउने वाले टाइफ की कीड़े को एक ही बार में रिमू कर सोगा है पूरा का पूरा और यह आई वाले कीड़े को भी सेफ तरीके से रिमू कर चुका है आगे हमारा क्रोम वाला चाकू और देखिए यह गिनाउने टाइफ की कीड़े को भी रिमू कर दिया है एक ही बार में और यह भी कुछ कीड़े थे जो कि यह भी रिमू हो चुके हैं बहुत ही ओसम तरी थे पतल वाला चाकू हमारा आया और देखिए मैंगोट्स वाले कीड़े को भी रिमू कर चुका है पत वाला चाकू हमारा अगे पतल वाला कटल और यह फंगल वाले कीड़े थे इसको भी देखिए बहुत ही सेफ तरीके से रिमू किया और यह भी कुछ गिनुटाइब की कीड़े थे जो कि हम लोगों ने रिमू किया बहुत ही सेफ तरीके से और यह भी गिनुटाइब की कीड़े थे यह भी रिमू हो चुका है अभी लास्ट वाला कीड़ा बचा हुआ है और यह लास्ट वाला कीड़ा भी बहुत ही सेफ तरीके से कटके निकल चुका है और हम लोग दवा लगा देते हैं और दिखी दवा लग चुकी है बहुत ही ओसम तरीके से और यह हमारा दवा भी गया हमारा कार्टन वूल आ गया रोई बहुत ही सेफ तरीके से और यह दिखी टाइमर चलने भी लगा है बहुत ही ओसम तरीके से तो दिखी टाइमर चल रह है जो कि हम रिमूव करेंगे आज तो देखिया हमारा चाकु बहुती सेव तरीके से बहुती भुष्म तरीके से क्लीन कर रहा है और यह हमारा बलाक वाला चाकु बहुती से तरीके से मामृट कीड़े को बशू चुन्यक 선생님 काट कुझा है उसे मामृट कीड़े को बहुत सेफ तरीके से काट चुका है और ये-वी कुछ कीड़े पारस यह अफ कि칌ोगा का हो गए है ओसम तरीके से और यह रिट कलर की गिर्णवी टाइब की कीड़े थे जो कि यह की रिमूम हो चुके हैं और यह लिज लिज वाले कीड़े होते हैं जो कि खतरनाक होते हैं अट पिलग चुके हैं और यह देखी कुछ कीड़े को हम लोग ने फिर से बहुत ही से तरीके से गिरा चुके हैं हम लोग और यह ट्राइप अपापिया वाले कीड़े हैं चुकि इसके पूरे हैट पर लग चुके हैं उसको भी रिमूम की हैं हम लोगोंने और यह बहुत ही ज्यादा डेंजरस कीड़े थे भी रिमूम हो चुके हैं और यह कुछ घिनोने डाइप की कीड़े थे जो कि यह भी ओसम तरीके से रिमूम हो गए हैं तो देखिए बहुत सारे कीड़े को हम लोगोंने रिमूम कर दिया है अभी थोड़े बहुत कीड़े बचे हैं तो देखिए यह भी कीड़े किड़ चुके हैं और लोग तरीके से हैंडवल अचाक हुआ है तो देखिए पूरे हैड़ पर लगी हुई कीड़े को सेप तरीके से निकाल चुके हैं हम लोग आगे हमरे इस्प्रे तो एक जगे दवाई लग चुकी है और दूसरी जगा भी देखिए हमने उससी तरीके से दवा लगा दिया है आगे हमारा कॉटन वूल रूई तो टाइमर चलने देते हैं टाइमर चलने के बाद देखते हैं फाइनल रिजल्ट हमारा क्या निकलता है तो लगे हैं कीड़े तो आई वाले कीड़े बहुत ही से तरीके से गिर्श चुके हैं हम लोग इसके पूरे ही फेस का ट्रीट्मेंट करेंगे आज पूरा फुल और ये हमारा हैड़ वाला कटर बहुत ही से तरीके से रिमू कर चुका है कुछ कीड़े को और ये भी कुछ गिर्णोरी टाइब की कीड़े थे जो कि ये भी रिमू हो सुके हैं बहुत ही ओसम और लुक तरीके से और ये आख वाला कीड़ा था जो कि ये भी रिमू हो सुका है बहुत ही सेब तरीके से तो हम लोग इसके पूरे ही फेस को बहुत ही सेप क्लीन के साथ हम लोग ट्रीटमेंट करेंगे आज और यह कुछ गिनोरेटाप के कीड़ी से जो कर यह भी रिमूर हो सुगे हैं हैड वाला चाकू बहुत ही बुरे वाले कीड़े को एक ही बार में काटके निकाच सुगा है आगे और तीला वाला चाकू अमारा जोकी इस ट्राइप और पोविया वाले कीड़े को एक ही बार में काटके रिमूर कर सुगा है पूरा का पूरा तो हमारा ग्रीड वाला चाकू के नरे टाइब की कीड़े को एकी बार पर काटके निकाला अभी ये ट्राइफोफोबिया वाले कीड़ा था जो कि ये भी रिमूव हुआ बहुत ही ओसम तरीके से आगे हमारा क्रोम वाला साकू और देखिए इस के नरे वाले टाइब कीड़े को एकी बार पर इस डिमूव कर सुका है और देखिए फिस पर लगे हुए कीड़े को हम लोग ने बहुत ही सेप और डीप लिन के साथ निकाला आगे हमारा दवा लगा देते हैं तो देखिए दवाई की ट्यूब लग चुकी है और यह हमारा दवा भी चला गया अब हम कॉटन वूल रूई आ गया हमारा तो टाइमर चल ले देते हैं टाइमर चल लेके बाद देखते हैं वायर रिजल्ट हमारा क्या निकलता है इसको हम लोग ने ट्रीट्मेंट कर दिय क्या है की नहीं तो देखते हैं